क्या आप विश्वास करेंगे दोस्तों कि ये नाश्ता मैंने गेहूं के आटे से बनाया? जी हाँ, ये इतना सुपर सॉफ्ट नाश्ता मैंने गेहूं के आटे और कच्चे आलू से बनाया है, जो कि बहुत टेस्टी लगता है। आप इसको ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं और बहुत कम तेल में ये बनने वाला नाश्ता है। आप इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। मैं आज ये टिफ़िन में ही दूंगी बच्चों के। तो देखिए कितना टेस्टी सा ये हमारा नाश्ता बनकर रेडी हुआ है और मात्र एकदम पाँच से सात मिनट में ही रेडी हो जाता है। ज़्यादा इसमें समय लगता ही नहीं है बनाने में। तो देखिए ये इतना टेस्टी नाश्ता है कि आप जब बनाओगे ना आपके बच्चों का फेवरेट हो जाएगा और आप आप अगर इसको टिफ़िन में दोगे ना तो बच्चे पूरा टिफ़िन फिनिश करके आएंगे, इतना टेस्टी ये नाश्ता लगता है। तो जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए इस नाश्ते को देख लेते हैं कि मैंने बनाया कैसे है। मतलब तो मैंने एक बाउल ले लिया है और इसके ऊपर रख लिया है छन्नी। आप आटा छन्नी से भी छान सकते हैं, इससे भी छान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये ले लिया नॉर्मली गेहूं का आटा। मैंने इसमें चने पिसवाए हुए हैं, तो मैंने इसमें बेसन का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपका नॉर्मल गेहूं का आटा है ना तो आप दो चम्मच इसमें बेसन ऐड कर दीजिएगा, उससे क्या होगा कि इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये नॉर्मल गेहूँ का आटा है जिससे हम रोटी वगैरह बनाते हैं वो ही है। तो इसमें थोड़े चने पिसवाए हैं ना तो इसका टेस्ट वैसे ही इसमें बेसन का टेस्ट आ जाएगा, इसलिए मैंने बेसन ऐड नहीं किया है। आप नॉर्मल गेहूं का आटा ले रहे हो तो बेसन दो से तीन चम्मच ऐड कर लीजिएगा। और दो कप मैंने ये बेसन ली, वो लिया है आटा, और इसको हम अच्छे से छान लेंगे क्योंकि इसमें जो मैंने चने पिसवाए हो ना उसके थोड़े मोटे मोटे छिलके इसमें हैं, आप देख पा रहे होंगे, तो इसीलिए मैं इसको हल्का सा छान लूँगी। देखिए छान कर रेडी कर लिया। अभी इसमें जाएंगे थोड़े से पाउडर मसाले, थोड़ा सा डाला मैंने स्वाद अनुसार इसमें नमक, थोड़ा सा डाल दिया इसमें आमचूर पाउडर। आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हो, नींबू का रस भी ले सकते हैं। और ये देखिए थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे क्योंकि डाइजेशन में अच्छी होती है और इसमें स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। और थोड़ी सी मैंने ओरिगेनो डाल दी है इसमें, आप चिली फ्लेक्स भी इसमें ऐड कर सकते हैं, मेरे पास आज नहीं थी तो मैंने नहीं ऐड की। थोड़ा जाएगा इसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा इसमें जाएगा लाल मिर्ची का पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए ना बना के बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें प्याज और वो भी ऐड कर सकते हैं, हरी मिर्ची बारीक बारीक कट करके। एक पिंच के करीब मैंने इसमें हींग ऐड कर दिया है। और हींग ऐड करने के बाद क्या करेंगे कि मैंने ना एक मीडियम साइज़ का आलू, ये देखिए एक आलू को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया, छील के कट करके ग्रेट कर लिया। बारीक वाले कद्दूकस से इसको ग्रेट करना है, घिसना है मतलब, तभी हमारा ये जो नाश्ता है बनकर बहुत ज़्यादा अच्छा बनकर रेडी होगा। अगर मोटे मोटे आलू के लच्छे रहेंगे फिर ये स्प्रेड करने में यानी कि फैलाने में दिक्कत करेगा, इसलिए आप बारीक वाले ग्रेटर से ही आलू को ग्रेट कीजिएगा। और अभी इसमें क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी लेकर इसमें ऐड करते जाएंगे। हम इसमें ना कोई इनो ऐड करना है, ना ही सोडा ऐड करना है, कुछ नहीं ऐड करना है। तो देखिए पहले हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे क्योंकि ज़्यादा भी हमें इसको पतला नहीं करना और ज़्यादा इसकी भी गाढ़ा नहीं करना है। और ये देखिए मेरी बेटी कड़ी पत्ता लेके आ गई। आपके पास धनिया पत्ता है तो वो ज़रूर से ऐड कीजिएगा, लेकिन अभी बरसात का सीज़न चल रहा है तो धनिया पत्ता थोड़ा कम ही मिलता है और मिलता भी है ना तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड कर दिया। इससे भी फ्लेवर इसका बहुत अच्छा आता है।
तो ये देखिए, आपके पास धनिया पत्ता है तो वो भी ऐड कीजिएगा, लेकिन कड़ी पत्ते से भी इसका स्वाद बहुत टेस्टी ये बनकर रेडी होता है। तो ये देखिए, मैंने कड़ी पत्ता भी थोड़ा सा बारीक बारीक कट करके इसमें डाल दिया है और वापस से इसको मिक्स करेंगे। अभी इसके ये जो बैटर है ना, थोड़ा थिक लग रहा है, इसको एक चीले जैसा बैटर हमें बना के रेडी करना है। जैसे हम बेसन का चीला वगैरह बनाते हैं ना, बेसन या सूजी का, उसी टाइप की कंसिस्टेंसी इसकी हमको रखनी है। तो ये देखिए और इसको ना लगातार थोड़ी देर इसको फेंट लेंगे, कम से भी कम चार से पाँच मिनट इसको फेंट लेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा फ्लफी सा हो जाएगा और बहुत अच्छा हमारा जो है ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगा। और आप ऐसा मत सोचिएगा कि आलू और वो डाला है ना इसमें आटा की आलू आलू के पराठे जैसा टेस्ट तो ये बिल्कुल नहीं देता है, अलग ही इसका टेस्ट आता है। आप एक बार बना के ट्राई कीजिएगा, फिर बोलिएगा। इसको पाँच से सात मिनट मैंने रेस्ट होने के लिए रख दिया है। तो देखिए रेस्ट हो चुका था, उधर मैं नहीं दिखा पाई, तो इधर देखिए बनाने से पहले मैं आपको दिखाने लगी हूँ कि थोड़ा देर ये रेस्ट मैंने करा दिया इसको बैटर को। अभी हम इसका चीला बना लेंगे। और बच्चों को तो ये इतना ज़्यादा पसंद आता है, बहुत ज़्यादा। बच्चे पूरा टिफ़िन फिनिश करके आएंगे। जिन मम्मियों की शिकायत रहती है ना कि उनके बच्चे टिफ़िन नहीं खा के आते हैं, आप एक बार इस तरीके से बना के दीजिएगा, बहुत ज़्यादा उनको पसंद आने वाला है। आप इसके ऊपर टॉपिंग भी डाल सकते हैं, लेकिन वही है बच्चों के लिए अगर सब्जियां वगैरह इसमें ऐड कर दी तो वो फिर छाँट छाँट के खाएंगे इसको। तो इसीलिए मैंने सिंपल इसको गेहूं के आटे और कच्चे आलू से बनाया है। आप खा के कोई बता ही नहीं पाएगा कि ये कच्चे आलू से बना है। तो ये देखिए मैंने गोल गोल इस पर स्प्रेड कर दिया है। अभी हम क्या करेंगे इसको, और ना ज़्यादा इसको बारीक भी नहीं फैलाना है और ना ज़्यादा मोटा, मीडियम से थिकनेस थिकनेस इसकी रखनी है और उसी टाइप का हमें इसको फैलाकर रेडी करना है। तो देखिए पूरा गोल गोल मैंने इसको फैला दिया है ना। बस फैलाने के बाद क्या करेंगे, थोड़ा सा हल्का सा ऑयल इस पर जो है छिड़क देंगे, जिससे कि ये चिपके ना, वैसे चिपकेगा नहीं ये। और नॉन स्टिक तवे पे मैं इसको बना रही हूँ। तो ये देखिए इसको हम क्या करेंगे, ढककर छोड़ देंगे जब तक ये ऊपर की जो लेयर है ना एकदम सूखी सूखी सी ना हो जाए, उतना हमें इसको पका लेना है। ये देखिए पूरी लेयर इसकी सूख चुकी है ना, इसका मतलब ये परफेक्ट पक चुका है। अभी हम क्या करेंगे, उस पर थोड़ा सा ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा इस पर ऑयल लगाएंगे और इसको टर्न कर देंगे, यानी कि पलट देंगे। अलट पलट के इसको दोनों तरफ से इवनली सेक लेना है। तो ये देखिए ऊपर भी हल्का सा ऑयल लगा देंगे। आप देख सकते हैं जीरो ऑयल में ये बन रहा है, ज़्यादा इसमें हम तेल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, और फिर भी ये बनकर बहुत टेस्टी होता है। और आप ना टिफ़िन में अगर बच्चों को सुबह बना के देते हैं तो ये दोपहर तक भी, मतलब जब तक लंच का टाइम होता है तब तक ये सॉफ्ट ही बना रहता है, बहुत टेस्टी लगता है। मैं हफ्ते में अपने बच्चों को एक से दो बार तो ये बनाकर दे ही देती हूँ, मेरे बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। आप भी एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा, आपके बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा। तो वापस से मैंने इसको क्लीन कर लिया टिश्यू पेपर से और थोड़ा सा ऑयल लगाया बीच में, और फिर से मैंने इस पर बैटर ये डाल दूँगी। बैटर थोड़ा सा आलू के लच्छे हैं ना, इसमें हल्का सा इधर उधर जा सकता है, पर शेप से कोई प्रॉब्लम नहीं है। बच्चों को टेस्ट आना चाहिए, बच्चे हों या फिर बड़े। और बुजुर्ग लोगों को अगर हम खिलाएंगे ना तो ये इतने सॉफ्ट होते हैं, जिनको खाने में चबाने में प्रॉब्लम होती है ना, उनके लिए तो ये नाश्ता एकदम परफेक्ट है। आप उनको भी बना कर दे सकते हैं, वो भी बहुत चाव से खाएं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है।
तो जैसे मैंने पहले वाला बनाया, इसको ढक दिया और ढककर दोबारा से इसको अलट पलट के मैंने सेक लिया है। तो मैं सारे ही अपने ये जो चीलाज हैं बनाकर रेडी कर लूँगी और फिर मैं आपको दिखा दूँ, दिखाती हूँ। और हाँ गाइज़, अगर रेसिपी देखने के बाद, रेसिपी पूरी देखने के बाद आपको थोड़ी भी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और हाँ, चैनल पे नए हैं ना तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए। और हाँ, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कर लीजिएगा। तो चलिए, मैंने सारे ही बनाकर रेडी कर लिए हैं। फिर मैं ये बच्चों का टिफ़िन लगा कर दे देती हूँ। तो मैंने रख लिया ये केचप थोड़ा सा, क्योंकि ये सब चीज़ें केचप के साथ अच्छी लगती हैं। और ये रख लिया मैंने दो चीले। देखिए आप देख पा रहे हो कितने सॉफ्ट सॉफ्ट ये बने हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। ठंडे होने के बाद भी ये सॉफ्ट ही बने रहते हैं, ज़्यादा कड़क नहीं होते हैं। तो ये देखिए दोनों चीले रख लिए हैं। तो कैसी लगी मेरी ये रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और ये डार्क फैंटेसी जो बिस्किट होता है एक, वो भी मैंने बच्चे के टिफ़िन में रख दिया है, क्योंकि बच्चों को थोड़ा खाने के बाद मीठा भी मुंह करने का मन करता है। मेरे बेटे का तो है एक आध बिस्किट, एक या दो बिस्किट मैं ज़रूर से रख देती हूँ, डेली तो नहीं, डेली चेंज कर करके रखती हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा सा टिफ़िन बनकर रेडी हुआ है बच्चों का। बच्चों के तो आज मज़े आ जाएंगे, क्योंकि बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं ये सब चीज़ें देख के, क्योंकि डेली वही रोटी सब्जी बच्चे नहीं खा पाते हैं। बच्चे, बच्चों का आजकल नखरा हो भी गया है, हमारे टाइम में तो हम खा ही लेते हैं। चलिए बाय बाय दोस्तों, जय श्री कृष्णा, thanks for.